हेलो प्रेंड आपका बेलकम है मेरी यूट्यूब पूजाजादा चैनल पर आज मैं आपके सेर करने बाली हूं प्रेंच कट बिलाउज अस्तल वाला बहुत इजी तरीके से अगर आप मेरे चैनल पर न्यूव है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ें और य इंच पर एक निशान लगाओंगी 10 इंच पर प्लेट बंते हमारी तो मैं यह 10 इंच पर एक निशान लगा रहे हैं सिधी लाइन खीचती है मैंने आपको भी ऐसे ही करना है जैसे हमें बता रही हो और इस तरीके से में ट्रिक लगा दिया है हमें यहां से एक इंच पर और एक चोटा से निशान लगाओंगे इस तरीके से और एक इंच पर इधर भी लगाओंगे एक एक इंच पर दूरों तरफ हमें निशान लगा लेना है और इस को होने से आज जो हमने निशान लगाया था वहां पर हम सीधी लाइन खीज देंग और यहां से मैं इस तरीके से सी गुलाई दीते हैं इस तरीके से हमें चौक से निशान लगा लेना है इस तरीके से प्रेंस कट बहुत ही इजी तरीके से बनके त्यार हो जाती है और हमें इसे यहां से कट कर लेती हो इस तरीके से कट करना है आपको भी यह बहुत ही इजी तरीका ऐसा है और हमें जहां पर निशन लगा था हमें इसे भी कट करके यहां से निकाल देती हो कि इसे हम यहां से कट करेंगे अगर आप इस तरीके से कट करेंगे तो बहुत यची भिटिंग आती ब्लाउस की बहुत ही प्यहरा लुक देता है कि इस तरीके से हमारे ब्लाज कटेगा कि इस तरीके से रखेंगे हम कुछ हम यहां से इस तरीके से प्लट के और यहां से इस तरीके से यहां पर इस तरीके से सिलाई लगानी है दोनों तरफ और इस तरीके से हमें इस को भी कट कर लूँगे पहले में अस्तल को कट किया तो उसी तरीके से हमें इसे भी कट करना है इस तरीके से उत्टा रगया था इस तरीके से रखना है आपको और इसे मिश्ची तरीके से मिलाते हुए इसे यहां पर रखूँगे अच्य तरीके से और में यहां पर इस तरीके चौक से निशान कर लूँगी, आपको भी इसी तरीके से कर लेना है, और इससे अठा दूँगी, यहां से इसकौने से, फिर से इसमें गुलाई देती है इस तरीके से, और आम मैं इसे कट कर लूँगी, बहुत इजी तरीका है, बिलास कट करने का अब मैं इसे भी यहां से कट करके निकाल देते हूं यह दिखिए इसे में निकट करती है अगर आपको हमारे ब्लाउस की कटिंग समझ माई तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राब कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएए कि आपको मारा वीडियो कैसा लगा देखिए इस तरीके से कट के तयार होता है इस तरीके से रख लेना हमें आपको मारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएए और लाइक करना ना बूलेएए झालेएए झालेएए और होता है